आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है directorate of secondary education Orissa Bhubaneswar में आई हुई, राइट। और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको एवरी डे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है, आपको इस वेबसाइट पे जाके फॉर्म फिल करना है। और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, राइट। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे डेट। तो डेट आपका जो है फोर्टीन सप्ट सॉरी फोर सितंबर से थर्टी सितंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और एग्जामिनेशन शेड्यूल यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर तक आ जाना चाहिए। और अच्छी खासी वैकेंसीज है यहाँ पे। tgt आर्ट्स के लिए देखें तो thirty one hundred thirty six vacancies हैं। और tgt साइंस में देखें तो यहाँ पीसीएम में तो इसमें 1842 वैकेंसीज हैं। और tgt साइंस CBZ में देखें तो 1717 वैकेंसीज हैं। और तेलुगु टीचर में 25 वैकेंसीज हैं। तो अच्छी खासी वैकेंसीज है। और एज की बात करें तो यहाँ पे 21 से 32 ईयर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और S C S T S E B C women के लिए 5 ईयर का छूट होगा और डिसेबिलिटी पर्सन के लिए 10 ईयर तक का छूट होगा। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे क्वालिफिकेशन। तो tgt आर्ट्स के लिए देखें तो इसमें बैचलर डिग्री होना चाहिए आर्ट्स से या कॉमर्स से या फिर संस्कृत से। और साथ में दो सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, चाहे वो ऑप्शनल हो या फिर मेन सब्जेक्ट हो। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे सब्जेक्ट दिए हैं, इसमें से ही कोई आपका दो सब्जेक्ट होना चाहिए। और साथ में आपका जो है 50% के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और जो student S C S T P W D and S E B C हैं उसके लिए 45% के साथ रिजल्ट होना चाहिए। And bachelor in education B Ed या 3 ईयर इंटीग्रेटेड बी एड या M Ed from a N C T E recognise institute और 4 year integrated B A B Ed from a N C T E recognise institute with 2 school subject, जो अभी मैंने बताया यहाँ पे। uh, आपका जो इसी में से कोई दो सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, चाहे वो मेन सब्जेक्ट हो या फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट हो। और इसमें भी आपका जो है 50% के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और जो student S C S T P W D and S A B C हैं उसके लिए यहाँ पे 45% के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और यहाँ पे जो है tgt साइंस के लिए देखें तो इसमें जो है आपका पीसीएम, तो इसमें आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए साइंस से या फिर बीटेक होना चाहिए या फिर बीई होना चाहिए। और 2 स्कूल सब्जेक्ट होना चाहिए। यहाँ पे हम लोग देख लेंगे, चाहे वो मेन सब्जेक्ट हो या फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट हो। यदि आपने यहाँ पे पी सी एम में फिल किया है, ग्रेजुएट और trained graduate teacher science P C M में फिल किया है तो यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स इसमें से दो सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, चाहे वो मैन हो या फिर ऑप्शनल सब्जेक्ट हो। और यदि आपने सी बी जेड में फिल किया है तो यहाँ पे केमिस्ट्री, बॉटनी, जोलॉजी और बायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी इसमें से कोई दो सब्जेक्ट आपका होना चाहिए, चाहे वो मेन सब्जेक्ट हो या फिर आपका जो है यहाँ पे ऑप्शनल सब्जेक्ट हो। और 50 परसेंट के साथ रिजल्ट चाहिए। और जो student S C, S T, P W D and S E B C हैं उसके लिए यहाँ पे 45 परसेंट रिजल्ट चाहिए, तभी वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो है bachelor degree in education B Ed या three year integrated B Ed M Ed from a N C T E recognise institute या four year integrated B S C B Ed from a N C T E recognised institute with two school subject जो अभी मैंने बताया, राइट। और 50 परसेंट के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और जो student S C, S T, P W D and S E B C हैं उसके लिए 45 परसेंट के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और यहाँ पे क्लासिकल टीचर तेलुगु के लिए देखें तो इसमें जो है तेलुगु टीचर के लिए तो यहाँ पे बैचलर डिग्री होना चाहिए आर्ट्स से, साथ में एक सब्जेक्ट आपका होना चाहिए यहाँ पे तेलुगु, राइट। और 50 परसेंट के साथ रिजल्ट होना चाहिए। और जो student S C, S T, P W D and S E B C हैं उसके लिए 45 परसेंट रिजल्ट होना चाहिए। And Telugu B Ed from a university institute recognised by N C T E. और यहाँ पे जो है हम लोग देख लेंगे आपका एप्लीकेशन फ़ी, तो इसमें जो है जो student S C, S T and P W D candidate हैं उसके लिए यहाँ पे जो है four hundred rupees application fee होगा। अदरवाइज जितने भी कैटेगरी हैं सभी के लिए यहाँ पे six hundred rupees application charge होगा। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे जो है आपका कंप्यूटर बेस्ड कॉम्पिटिटिव टेस्ट होगा, right. Computer based competitive examination होगा, इसी के बेसिस पे यहाँ पे सिलेक्शन होगा। दो पेपर होगा तो फर्स्ट पेपर में यहाँ पे 25 परसेंट रिजल्ट लाना होगा और जो student S C, S T, P W D candidate हैं उसके लिए यहाँ पे 20 परसेंट रिजल्ट लाना होगा सेकेंड पेपर के लिए। और सेकेंड पेपर में यहाँ पे 35 परसेंट रिजल्ट होना चाहिए और जो student S C, S T, P W D candidate हैं उसके लिए 30 परसेंट रिजल्ट लाना होगा सेकेंड पेपर में क्वालिफाई करने के लिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे सैलरी, तो सैलरी यहाँ पे जो है T G T arts, science, P C M and C B Z, इसके लिए यहाँ पे sixteen thousand eight hundred eighty rupees per month की सैलरी होगी। और तेलुगु टीचर के लिए भी सेम सैलरी है। और, और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे फाइनली आपका जो है यहाँ पे सिलेबस हम लोग देख लेते हैं। और यहाँ पे हम लोग सिलेबस देख लेते हैं आपका एग्ज़ाम में जो है यहाँ पे one fifty, one hundred fifty minutes का एग्ज़ाम होगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, डेढ़ सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, डेढ़ सौ नंबर का होगा। और यहाँ पे जो है आपका tgt साइंस के लिए देखें, राइट, तो इसमें जो है आपका पेपर इंग्लिश में आएगा, 90 क्वेश्चन होंगे, 90 नंबर का होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। और पेपर वन इसमें जो है general awareness, current affair, reasoning यहाँ पे दिया हुआ है, आप लोग देख लेना। आ, आपका जो है यहाँ पे tgt साइंस पीसीएम के लिए देखें सेकेंड पेपर, तो यहाँ पे 60 क्वेश्चन 60 नंबर का ग्रेजुएशन लेवल का ये क्वेश्चन आएगा और इंग्लिश में ये पेपर आएगा और इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स आपका जो है इसी से क्वेश्चन आने वाला है। और ये जो है tgt साइंस CBZ के लिए सेकेंड पेपर देखें तो इसमें जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, 60 नंबर 60 क्वेश्चन आएंगे, ग्रेजुएशन लेवल का आपका क्वेश्चन आएगा और इंग्लिश में पेपर आएगा और इसमें जो है केमिस्ट्री, बॉटनी और जोलॉजी से क्वेश्चन आएंगे। और tgt आर्ट्स के लिए देखें सेकेंड पेपर, तो यहाँ पे 60 नंबर का एग्ज़ाम होगा, 60 क्वेश्चन होंगे, ग्रेजुएशन लेवल का यहाँ पे आपका जो है क्वेश्चन आएगा और इंग्लिश में पेपर आएगा और इसमें जो है history, political science, geography, economy और इंग्लिश, ये आपका इंग्लिश में पेपर आएगा। और यदि उड़िया यहाँ पे क्वेश्चन आएंगे, उड़िया क्वेश्चन आएंगे तो ये उड़िया लैंग्वेज में ही आएंगे, राइट। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो। तो thank you for watching this video.